हेलो हेलो हेलो, नमस्कार दोस्तों, विजयी भव में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। आज दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में इंडिया और अफगानिस्तान के बीच वर्ल्ड कप का मैच खेला गया और इंडिया ने बहुत ही आसानी से ये मैच जीत लिया। इंडिया के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज थी रोहित शर्मा का वो शतक और जसप्रीत बुमराह ने आज चार विकेट लिए। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे रोहित शर्मा के बारे में, जसप्रीत बुमराह के बारे में और पूरी इंडियन टीम का कैसा आज का परफॉर्मेंस रहा। तो बने रहिएगा इस वीडियो के साथ। चलिए बात करते हैं मैच की। तो अफगानिस्तान ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, आ, लेकिन वो फे, उनकी फेवर में शायद नहीं गया क्योंकि इंडिया ने बहुत ही अच्छी बल गेंदबाजी की, खास करके जसप्रीत बुमराह ने आ, शानदार गेंदबाजी की। हालांकि विकेट पर कोई इतनी खास मदद नहीं थी, फास्ट गेंदबाज हो या स्पिनर हो, किसी के लिए भी इतनी जो पिछली मैच में जो हमें स्पिनर्स के लिए मदद मिल रही थी वो यहाँ पर इस विकेट पर नहीं थी। फिर भी इंडिया ने बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की। खास करके आपको बुमराह की तारीफ करनी होगी, जिस तरीके से वो गुड लेंथ से शॉट थोड़ा आगे वो बॉल डालते रहे और बिल्कुल सही सटीक लाइन और लेंथ पकड़ के रखा था और उनको आज उनका रिवॉर्ड मिला। उनके पास वेरिएशन भी बहुत है, कब वो कटर डालते, अब स्विंग भी कराते और अवे स्विंग भी कराते, इन इन कटर तो उनका पहले से ही है, तो स्लोअर बॉल उनका बहुत इफेक्टिव है, यॉर्कर डालते, तो इनके पास इतना वेरिएशन है कि बहुत ही ये, ये कंडीशन में जहां विकेट पर से आपको मदद नहीं मिल रही है वहां पर भी वो इफेक्टिव हो रहे हैं। तो जसप्रीत बुमराह को हमें क्रेडिट देनी चाहिए। आज देखिए वो आज वो स्विंग नहीं था, लेकिन आज वो सीम पर गेंदबाजी की उन्होंने और क्लासिकल गेंदबाजी थी, मजा आ गया देखने का। तो बुमराह का फॉर्म में आ जाना इंडिया के लिए बहुत ही अच्छी बात है। तो इंडिया ने अच्छी गेंदबाजी की। मिडल ओवर ओवर में दोनों स्पिनर हमारे जो आज अश्विन नहीं थे आज, तो कुलदीप यादव और रविंद्र जाडेजा दोनों ने बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की और बहुत ही इकोनॉमिक स्पेल डाला। और जाडेजा ने भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की, आठ ओवर में थर्टी एट रन दिए और कुलदीप यादव ने दस ओवर में चालीस रन दिए, तो बहुत ही इकोनॉमिक स्पेल था। हार्दिक पंड्या ने आज सात ओवर डाले और उन्होंने दो विकेट चटकाए। तो ओवरऑल अच्छी गेंदबाजी रही, वैसे ठीक ठाक थी, कोई ऐसा नहीं था क्योंकि विकेट बल्लेबाजी के लिए सूटेबल थी, बैटिंग फ्रेंडली बिल्कुल विकेट थी, तो वहाँ पर गेंदबाजों के लिए कुछ भी नहीं था। वैसे वहाँ पर आप अच्छी गेंदबाजी करते हो और अगर ऑपोजिशन को 272 पर रिस्ट्रिक्ट कर, करते हो तो ठीक है। अ, वैसे कोई बड़ा टारगेट नहीं था और अ, इंडिया के लिए ये मुश्किल कभी भी होने वाला नहीं था। और वैसे भी अफगानिस्तान के सामने अ, हमारा जीतने ही वाले थे, पहले से ही वो तय था कि अ, आराम से जीत जाएंगे, क्योंकि जब आप किसी भी टीम वर्ल्ड कप को जब फोकस में रखती है तो फिर ये जो मीनोज होते हैं उनको आप आसानी से हराने का टारगेट रखते हो। और उतना ही नहीं, उनका अ, आप ध्यान में रखते हो कि आपका नेट रन रेट है, ऐसे मैचेस में आप नेट रन रेट को आप बढ़ा लो। तो Rohit Sharma as a captain उन्होंने वो आज बिल्कुल ध्यान में रखा और जब इंडिया की बैटिंग आई तो आज वो रोहित शर्मा, वो पहले वाले रोहित शर्मा आज दिखे, वो विंटेज रोहित शर्मा आज हमें देखने को मिला था। वर्ल्ड कप में जो लास्ट 2019 का जो वो इंग्लैंड वाला वर्ल्ड कप था, उसमें उन्होंने पांच शतक लगाए थे और वो रोहित शर्मा गजब के फॉर्म में थे। तो आज पहली ओवर से ही वो रोहित शर्मा आज हमें वो दिखने वाले कि अ, वो थोड़ी भी शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंद डाली है तो उसको पुल या हुक किया है, और अगर आगे गेंद डाला है तो उसको लॉफ्टेड ड्राइव, कवर ड्राइव लगा के शॉट मारे। तो बॉलर के लिए कोई जगह नहीं बची थी कि कहाँ गेंद डाले उनको, क्योंकि वो इतने अटैकिंग मूड में थे कि चारों तरफ स्ट्रोक लगा रहे थे और इतनी जबरदस्त बल्लेबाजी कर रहे थे, क्योंकि वो पहले से नेचुरल स्ट्रोक प्लेयर है और अ, बहुत ही स्किलफुल है और नेचुरल टैलेंट है उनके पास, लंबे छक्के लगाते हैं। और आज तो उन्होंने बहुत सारे रिकॉर्ड भी ब्रेक किए, खास करके वो हाईएस्ट सिक्स का वो क्रिस गेल का जो रिकॉर्ड था वो आज उन्होंने बीट किया। तो मजा आ गया देखने में रोहित शर्मा को पर्टिकुलरली, क्योंकि रोहित शर्मा जब खेलते हैं, जब अपने अंदाज में खेलते हैं, अपने फॉर्म में खेलते हैं, तो वो आपको पुल शॉट, हुक शॉट, चाहे आप कितना मर्जी फास्ट डालते हो, लेकिन रोहित शर्मा वो पुल शॉट और हुक शॉट जरूर लगाएंगे। और मैं मानता हूं कि करंट जो क्रिकेटर है, अभी जो खेल रहे हैं वर्ल्ड पूरी दुनिया में, रोहित शर्मा के अलावा और कोई भी बल्लेबाज ऐसा नहीं जो इनसे बेहतर पुल शॉट खेल सकता हो। बहुत ही क्लासिकल उनका जो टाइमिंग है, उनके पास वो एक्स्ट्रा फ्रैक्शन ऑफ सेकंड रहता है कि बॉल जल्दी देख लेते हैं और जल्दी पोजीशन में आ जाते हैं और आसानी से वो पुल शॉट लगाते हैं। आप तीन चार फील्डर लगा लो बाउंड्री लाइन पर, वो वो हमेशा सक्सेसफुल वो अ, चौका लगाएंगे या छक्का लगा कर देंगे। तो उनका उनके पास वो वो कॉन्फिडेंस है कि वो कहीं पर भी आप गेंद डालो, वो पावर जब स्टार्टिंग में जब फील्ड रिस्ट्रिक्शन होता है पावर प्ले के दौरान, तब वो अ, नहीं छोड़ते आपको। आप ओवर पिच गेंद डालोगे तो भी फील्डर के ओवर वो लॉफ्टेड शॉट लगा के मारेंगे तो वो आपको छोड़ेंगे नहीं। आप पुल के लिए अगर उनको शॉर्ट ऑफ लेंथ गेंद डालोगे तो भी आपको मारेंगे। तो रोहित शर्मा जब फॉर्म में हो तो गेंदबाजी करना बहुत मुश्किल था। और अफगानिस्तान की टीम की जो गेंदबाजी है उसमें वो इतना पेस नहीं था और इतना पेनिट्रेशन नहीं था, तो समझ सकते हैं कि उनके लिए बहुत ही मुश्किल था। हाँ, लेकिन मैं उनकी कप्तानी से जरा डिसअपॉइंट हुआ क्योंकि जो उनके प्रीमियर बॉलर है राशिद खान, उनको बहुत लेट लाए। और जब ऑलमोस्ट मैच ख़त्म हो गया था, रोहित शर्मा शायद 88 पर खेल रहे थे, तब राशिद खान को लाए थे, तब तक तो वो मैच बिल्कुल कंप्लीट हो चुका था। अ, इंडिया आराम से मैच जीतने आ गया था। तो ये थोड़ा उनके कप्तानी का फॉल्ट है। आपके प्रीमियर बॉलर को आपको बहुत जल्दी ला देना था, चाहिए था। और देखो उन्होंने दो विकेट, आज जो भी दो विकेट हमारे गिरे वो राशिद खान ने ही लिए। तो रोहित शर्मा ने 131 रन बनाए और सिर्फ 84 गेंद, चौरासी गेंदों में उन्होंने 131 रन बनाए, जिसमें पांच छक्के लगाए और 155 के स्ट्राइक रेट से ये रन बनाए। ईशान किशन को आज फिर अपॉर्चुनिटी मिली, हालांकि वो आज इतने लय में नहीं दिखे वो पहले जो अटैकिंग जो क्रिकेट खेलते थे, क्योंकि पिछली दफ़ा वो जीरो पर आउट हुए, तो आज थोड़ा संभल कर खेले, लेकिन फिर भी 47 बॉल में 47 रन बनाए उन्होंने उन्होंने भी दो छक्के लगाए, तो ठीक है। लेकिन वो कॉन्फिडेंट जो ईशान किशन हमें नजर आ रहे हैं वो नहीं आए। वो जरूर रन बनाए थोड़े, लेकिन हमें वो फुल फॉर्म वाला ईशान किशन चाहिए जो कि आते ही अटैकिंग क्रिकेट खेले। तो शायद वो थोड़ी एक दो इनिंग उनकी खराब गई है तो उसकी वजह से उनका कॉन्फिडेंस कम हो गया था, लेकिन आज की इनिंग ज़रूर उनको वो कॉन्फिडेंस देगी। विराट कोहली वन डाउन आए और वो, वो जो जिस तरीके से पिछले दस साल से वो काम कर रहे, मिल्किंग द बॉल, वो गैप्स में खेलना, एक दो एक दो करके वो रन बनाना, जब भी अपॉर्चुनिटी मिले तब बाउंड्रीज लगाना, तो पता ही नहीं चला उन्होंने पचपन रन कब बना दिए। तो वही उनकी उनकी स्पेशलिटी है कि वो कब पचास पर आ जाते हैं, कब पचास से हंड्रेड बना देते हैं, आपको बिल्कुल पता नहीं चलता है, क्योंकि वो सिंगल डबल सिंगल डबल आराम से निकालते रहते, गैप्स में खेलते रहते और बीच में जब भी मौका मिलेगा वो बाउंड्रीज भी लगाएंगे। फिर श्रेयस अय्यर को भी आज मौका मिला, श्रेयस अय्यर ने भी एक बहुत ही बढ़िया सिक्स लगाई, जो कि अभी तक वर्ल्ड कप की सबसे लॉन्गेस्ट ये सिक्स थी। तो श्रेयस अय्यर का भी एक अच्छा आउटिंग रहा। ओवरऑल 273 रन हमने बहुत ही आसानी से 35 ओवर में ही चेस कर दिए। और इंडिया के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये थी कि यहाँ जीतना तो हमें था ही, लेकिन की, की नेट रन रेट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था कि ये मैच हम नेट रन रेट के लिए यूज़ करें। और रोहित शर्मा ने ये पहले से ही कैलकुलेट कर दिया था कि इस मैच को हमें बहुत जल्दी ख़त्म करना है ताकि हमारा नेट रन रेट और इम्प्रूव हो जाए। और आज देखिए हम लोग नेट रन रेट में नंबर टू पर आ गए, तो जो पॉइंट्स टेबल है हम हम लोग सेकंड नंबर की पोजीशन पर आ गए और हमारा नेट रन रेट भी बहुत बढ़िया हो गया। लेकिन मज़ा आ गया रोहित शर्मा की बैटिंग देखने में, क्योंकि ये बहुत टाइम के बाद रोहित शर्मा की ऐसी फॉर्म में वापसी हुई और उनको ऐसे फॉर्म में देखना बहुत ही मज़ा आया। और जिस तरीके से इंडिया ने आज अफगानिस्तान को हराया वो शायद दूसरी टीमों के लिए एक स्टेटमेंट है कि भाई हम लोग ये क्रिकेट, ये क्वालिटी का क्रिकेट खेलने वाले हैं। आप हमारे पास जो बॉलर है वो देख लो आप, बुमराह चार विकेट ले रहे हैं, जहां बिल्कुल फ्लैट विकेट थी वहां सिर्फ थर्टी नाइन रन उन्होंने दिए। शार्दुल ठाकुर आज उन्होंने भी अच्छी गेंदबाजी की है। तो हमारा बॉलिंग यूनिट भी बहुत बढ़िया लग रहा है और बैटिंग भी हमारा जो टॉप ऑर्डर है शानदार बल्लेबाजी कर रहे हैं। तो ओवरऑल एक अच्छी जीत कहूँगा मैं। और आगे ज़बरदस्त मुकाबला, महामुकाबला होने वाला है पाकिस्तान के साथ अब अहमदाबाद में, तो उसके लिए ये आप एक स्टेटमेंट मान सकते हो कि we are ready for the big show. मज़ा आ गया। चलिए अब चौदह तारीख के इंडिया की टीम के ऐसी ही एक जीत की हमें उम्मीद रहेगी और उस मैच के लिए हम लोग एक स्पेशल प्लान कर रहे हैं। तो पूरा मैच हम लोग साथ में लुत्फ उठा सके, मज़ा ले सके, ऐसा एक प्लान कर रहे हैं। तो वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ ज़रूर कर, शेयर करूंगा। तो मुझे बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा, और अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारा चैनल को लाइक कीजिएगा। Thank you so much, thank you so much for watching.